नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News मत्रदेश की रीवा में अखिल भारतिया योग सिक्षा बहासंग ने गांधी जैन्ती के वाके पर पार्क में खटा होकर साफ सफाई की और वहीं रीवा साथ को 57 विस वपा और मांग की कि योग को भी सिक्षानिती में सम्मिलिल किया झाए अखिल भारतिया योग सिक्षा महासंग गांधी जयनती पर विवेका नेंद पार्क पर एखटे होकर वहाँ साफ सफाई की और उसके पश्रत रिवा सांसर जरारधन मिश्रा को ग्यापन सपा और मांग की गई कि योग को भी सिक्षानिती में सम्मिलित किया जाए योग भारतिया संस्कृति का एक अभिन अंग है अपित्य विज्ञान का सबसे उत्तम विशय है जो नाकिवल शारेडिक बलकी मानसिक, समाजिक और अध्यात्मिक इस्तर भी कार करता है जिसकी चर्चा वैद, उपनिसद, रमायन, महाभारत व अन्य समस्त पवित्र ग्रंथो में है, योग अपने शक्तियों से विज्ञानिक तरीकों से परिशित कराता है, जिसे समस्ते हुए सन 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सकरात्मक प्रयासु द्वारा संयुक्त राश्ट की आमसभा में महज 90 दिन के अंदर 170 देशों द्वारा मन्जूरी मिल गई थ बाले काल विशेशकर विद्यारती जीवन में बच्चों का मन कच्छी मिठी की तरह होता है, जिसे सुगमता के साथ कोई भी आकार दिया जा सकता है, वर्तमान काल में ये अत्यंत महत्पून है कि विद्यारती के शारिरिक स्वास्त के साथ उसके प्राणिक, मानसिक, बच करने में सक्षम होगा, बीरो रिपोर्ट, अचबियान न्यूज नहीं किया गया है और नहीं कहीं पे चर्चाय कि यहीं, उसी बिशय को लेकर के हम लोग माधिमी के स्थर, कालेज श्थर पे, सिख्षा के स्थर पे, अपने योग को एक अलग बिशय के रूप में, हम लोग मानी संसर स्री जनार्दर मिश्रज जी को ग्यापन देने के अब अब लोगों ने अभी यहां पर साफ सभाई गिया है और समाज को साफ करने के कारी किया है, और आपन को आत्मा को फी साफ रखना है और शरीर को भी, उसके लिए योग बहुत जिरूरी है, और अभी अंतर राश्टी योग दिवर्सी मनाये गिया, देश और दुनिया अभी योग जानते हैं कि योग हमारे स्वास्तर के लिए कितना लावकारी है, और हम उसको परात्मिकता नहीं दे रहे हैं, जो नहीं सिक्छा नीथी बनी है, उसमें भी योग को कहीं जिक्तर नहीं किया गया है, जब कि माननी प्रधान मंत्री मोधी जी ने 2015 में विश्य योग दिवस मनाया और सब को योग के लिए प्रेरित किया गया अपर उन्होंने ही नएं सिक्छा नीति में जिक्र नहीं किया तो योक होना चाहिए पार्ट और में पार्ट होना चाहिए जिसे सब स्वस्त रहें सुखी रहने रोगी रहें धन्यवाद क्या सच है क्या जूट अब होगा जो सच वही खबर हम से जूड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और देखते रहे HBR News